स्टार्टिंग में अपने जो रील्स में Auto generated subtitles को देखा, गाइज इन्हीं Subtitles को मैं आपको Android में विदाउट आईफोन के क्रिएट करना सिखाऊंगा। गाइज इन Subtitles को क्रिएट करना काफ़ी ज़्यादा इजी है और इन सबटाइटल का यूज़ अगर आप अपनी वीडियो रील्स में करते हो, shorts में यूज़ करते हो उन Subtitles को, तो गाइज आपकी जो है रील में काफ़ी अट्रैक्टिव लुक आ जाता है। व्यूवर्स को आपकी रील काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है, काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल लगती है। और गाइज इन Subtitles को मैं आपको Autocap app से जनरेट करना नहीं सिखाऊंगा, क्योंकि ये ऐप काफ़ी फ़ोन में तो वर्क करता है पर काफ़ी फ़ोन में वर्क नहीं करता है। और गाइज इन Subtitles में ये वाली एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो गाइज ये वाली एनिमेशन भी आपको मैं सिखा देता हूँ। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। डिस्क्रिप्शन या पिन कमेंट में लिंक पर क्लिक करके आप लोग इस वेबसाइट पर आ जाओगे। इस वेबसाइट के लिंक मैंने दे दी है दोनों जगह पर, तो लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे इस वेबसाइट पर आ जाओगे। आने के बाद आपको स्टार्ट फॉर फ्री पर क्लिक कर देना है। गाइस वीडियो को आप लोगों को ध्यान से वॉच करना है और वीडियो को कहीं भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो आप लोग ये Subtitles ऐड नहीं कर पाओगे। तो आने के बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा थोड़ी देर वेट करने के बाद। तो अभी यहाँ पर Subtitles का ऑप्शन देखकर भाग मत जाना, यहाँ पर आपको क्लिक करना है add media to this project वाले इस बटन पर। फिर आपको फाइल मैनेजर को सेलेक्ट करना है और यहाँ से जिस भी वीडियो में आप Subtitles को ऐड करना चाहते हो उसे यहाँ पर आपको ले आना है। गाइज यहाँ पर मैं एक वीडियो को सिलेक्ट कर ले रहा हूँ, काफ़ी लंबा वीडियो है, 15 से 20 सेकंड का, तो आप जितना लंबा चाहो उतना लंबा वीडियो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर वीडियो लाने के बाद आप लोग देख सकते हो ये अपलोडिंग होना स्टार्ट हो गया है और यहाँ पर काफ़ी जल्दी ये अपलोड भी हो गया है। होने के बाद यहाँ पर आपको Subtitles वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ जिस भी लैंग्वेज में आपका वीडियो है आपको यहाँ हिंदी लैंग्वेज भी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर मेरा इंग्लिश पर है तो मैं इंग्लिश सेलेक्ट करके जनरेट Subtitles पर क्लिक कर देता हूँ। थोड़े ही टाइम में यहाँ पर सारे के सारे Subtitles देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर Auto generat हो जाएंगे। तो इन्हें आप लोग चाहते हो एडिट करना तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करके इन्हें यहाँ पर चेंज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो। कुछ भी गलत हो गया है तो उसे यहाँ पर आप लोग एडिट कर सकते हो। और यहाँ पर आप लोग चाहे तो एक Subtitles को दो में क्रिएट करना तो आप लोग बीच में कर्सर को लाकर जो है एंटर की या पर जो कि कोने में आपको की देखने को मिलती है ये वाली, इस पर आप लोग क्लिक करके इसे जो है दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। अभी गाइस इसमें आप लोगों को एनिमेशन डालने के लिए आपको जो है इस कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस बीच वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करोगे काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर शो होने लगेंगे। तो यहाँ से आप लोग टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर जाकर यहाँ से इसका फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हो और यहाँ पर खुद का एक फॉन्ट जो है अपलोड कर सकते हो।
पर ये वाला फीचर जो है प्रीमियम में है इस वक्त। तो यहाँ पर आप लोग किसी भी फॉन्ट को सिलेक्ट कर सकते हो। काफ़ी सारी फ्री फॉन्ट्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर मैंने फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर लिया है। साइड में आपको जो है फ़ॉन्ट की साइज़ बड़ा छोटा करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं 72 कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पर फ़ॉन्ट को मैं बड़े अक्षर में कैपिटल लेटर में रखना चाहता हूँ। साथ ही साथ यहाँ पर इफेक्ट वाले ऑप्शन में जाके आप सेट हो, बैकग्राउंड भी ऐड कर सकते हो और यहाँ पर आउटलाइन भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने आउटलाइन पर सेलेक्ट कर दिया है, पर ये देखने में ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ से मैं कलर वगैरह भी चेंज कर सकता हूँ और यहाँ पर आपको नीचे एनिमेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो जो फर्स्ट वाला एनिमेशन आपको सेलेक्ट कर लेना है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में इस समय चल रहा है। इसे सेलेक्ट करने के बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से एनिमेशन जो है आ गई है। अब गाइज यहाँ पर जो नीले कलर का लाइन है, आप इस पर क्लिक करके इसे एडजस्ट कर सकते हो आगे पीछे। तो आपको जिसको भी एडजस्ट करना है, जैसे भी एडिट करना है, उसके ऊपर आपको ला के इसके नीचे टैप कर देना है और इसे आप लोग छोटा बड़ा करके सेट कर सकते हो अपने वीडियो के अकॉर्डिंग। उसे ऊपर नीचे भी आप लोग यहाँ से आसानी से कर सकते हो। आप लोग अच्छे से इसे एडजस्ट कर लेना अपने वीडियो के अकॉर्डिंग और सारा कुछ हो जाने के बाद आपको कोने में डन पर क्लिक कर देना है। डन पर जैसे ही क्लिक करोगे कुछ इस तरीके के पेज पर आप रीडायरेक्ट हो जाओगे। अब आपको साइन अप वाले इस बटन पर टैप कर देना है, तभी ये आप इसे डाउनलोड कर पाओगे। आपको साइन अप विथ गूगल कर लेना है और यहाँ पर अपने किसी भी गूगल अकाउंट से आप लोगों को इसे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन होने के बाद थोड़ी देर वेटिंग होने के बाद कुछ इस तरीके का पेज आपको वापस से शो होगा। तो थोड़ा ही आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके डाउनलोड बटन पर क्लिक कर देना है। पर गाइज यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो को यहाँ पर प्ले करके बता दे रहा हूँ।
Five things to do before 7 a.m. Number one, drink water first thing in the morning. Number two, stay away from your smartphone. Number three, work out for 20 minutes.
कोने में आप लोगों ने देखा आपको वाटर मार्क देखने को मिल रहा था, तो इसके लिए हमें क्रोम पर जाना है और video water mark remover search करके जो फर्स्ट वाली वेबसाइट आएगी उसे ओपन करना है। यहाँ पर आपको अपनी वीडियो को अपलोड करना है और जहाँ भी वाटर मार्क है उधर आपको इस तरीके से इसे सेलेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर दे रहा हूँ कोने में, तो कुछ इस तरीके से आपको अच्छी तरीके से सेलेक्ट कर देना है इसे। तो इस तरीके से सेलेक्ट हो जाने के बाद आपको नीचे जाना है और सेव वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे यहाँ पर कुछ देर यहाँ पर ये अपलोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं इसे अपलोडिंग को कर देता हूँ स्किप ताकि आपको जल्दी से जल्दी बता सकूँ। और आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पर देख सकते हो अपलोडिंग हो चुकी है पूरी। अब मैं सेव वाले बटन पर इस वीडियो को डाउनलोड कर सकता हूँ क्लिक करके। तो यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया और वीडियो डाउनलोड हो गया है। अब आप लोग देख सकते हो फाइनल रिजल्ट।
Five things to do before 7 a.m. Number one, drink water first thing in the morning. Number two,